नमस्कार दोस्तों, Target High में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एनएचएम के थ्रू एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। नेशनल हेल्थ मिशन के द्वारा दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है, जिसमें पैरामेडिकल स्टाफ साथ में मेडिकल फील्ड के अदर कई पोस्ट शामिल किया गया है। तो कौन कौन सा पोस्ट रहेगा, आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाएगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कैसे आपको अप्लाई करना है, लास्ट डेट क्या रहेगा, एज लिमिट क्या दिया जाएगा, सारी जानकारी दोस्तों हम वीडियो में बात करने वाले हैं। आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लें। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इजी तरीके से ज्वाइन हो सकते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और भर्ती विज्ञापन दोस्तों एनएचएम के थ्रू पब्लिश किया गया है। राष्ट्रीय आरोग्य अभियान, जिला अकादमिक आरोग्य व कुटुंब कल्याण सोसाइटी, जिला परिषद नांदेड़, महाराष्ट्र से दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है एनएचएम के थ्रू और इसमें केवल महाराष्ट्र के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। बात कर लेते हैं पोस्ट की। तो पहला जो पोस्ट है दोस्तों वो स्पेशलिस्ट के लिए है। अलग अलग स्पेशलिस्ट के लिए इसमें पोस्ट शामिल किया गया है। टोटल छः पोस्ट है। इसमें एमडी मेडिसिन और डीएनबी वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। टोटल इसमें सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपको बेसिक सैलरी दिया जाएगा और सिक्सटी वन ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों मेडिकल ऑफिसर के लिए रहेगा। ट्वेंटी वन पोस्ट शामिल किया गया है। एमबीबीएस जिनका कंप्लीट होगा वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। सैलरी इसमें सिक्सटी थाउजेंड है। साथ में दोस्तों कैटेगरी वाइज भी बताया गया है कौन कौन से कैटेगरी के लिए कितने पोस्ट हैं और सिक्सटी वन ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। थर्ड नंबर पे जो पोस्ट है दोस्तों Pharmacist के लिए टोटल एक ही पोस्ट है। ट्वेल्थ पास होना चाहिए, साथ में आपके पास डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए फार्मेसी का। यदि आपके पास डी फार्मा है तो आप एलिजिबल रहेंगे। साथ में बी फार्मा वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे। फिफ्टी नाइन ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। सत्रह हज़ार रुपये फिक्स आपको सैलरी दिया जाएगा और एस टी के लिए ये पोस्ट है। और दोस्तों फोर्थ नंबर पे Lab Technician के लिए पोस्ट शामिल किया गया है। टोटल चार पोस्ट है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्वेल्थ पास होना चाहिए प्लस डिप्लोमा होना ज़रूरी है। विथ महाराष्ट्र पैरामेडिकल काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना भी चाहिए। और सत्रह हज़ार रुपये सैलरी है। ये आपको कैटेगरी वाइज बताया गया है कौन कौन से कैटेगरी के लिए इसमें पोस्ट शामिल किया गया है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो Dialysis Technician के लिए रहेगा। इसमें भी आपसे डिप्लोमा मांगा जा रहा है। Dialysis Technician का दोस्तों आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। और लैब टेक्निकल के लिए इसमें रिलेटेड फील्ड में डिग्री डिप्लोमा मांगा जा रहा है। दोनों के लिए सत्रह हज़ार रुपये सैलरी है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें हम डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेंट के लिए, तो क्वालिटी कंसल्टेंट के लिए रहेगा, साथ में हॉस्पिटल मैनेजमेंट के लिए है। इसमें दोस्तों आपके पास सी एम पी एच या एम एच ए या एम बी ए का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए विथ वन ईयर के एक्सपीरियंस के साथ। एज लिमिट थर्टी ईयर्स दिया जा रहा है। पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी रहेगा। टोटल इसमें चार पोस्ट शामिल किया गया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के लिए, तो आपके पास रिलेटेड फील्ड में डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए और इसमें थर्टी थाउजेंड आपको सैलरी दिया जाएगा। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो नाइन नंबर पे फिजियोथेरेपिस्ट के लिए रहेगा। आपके पास डिग्री होना चाहिए फिजियोथेरेपी का, टू इयर्स के एक्सपीरियंस के साथ, ट्वेंटी थाउजेंड सैलरी है। और दोस्तों इसमें STS के लिए एक पोस्ट शामिल किया गया है। एनी ग्रेजुएट किसी भी सब्जेक्ट में आपके पास ग्रेजुएट कंप्लीट होना चाहिए टू इयर्स के एक्सपीरियंस के साथ। और STLS के लिए भी दोस्तों इसमें पोस्ट शामिल किया गया है, टोटल दो पोस्ट है और इसमें आपका 43 इयर्स एज लिमिट दिया जा रहा है। डीएमएलटी वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, साथ में आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। और STLS के लिए दोस्तों आपको ट्वेंटी थाउजेंड सैलरी दिया जाएगा। डेमोलॉजिस्ट के लिए दोस्तों टोटल पाँच पोस्ट है। एमएससी आपका सेम सब्जेक्ट के साथ होना चाहिए या फिर जूलॉजी के साथ है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। फोर्टी थाउजेंड सैलरी है, फिफ्टी नाइन ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। दोस्तों पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल किया गया है। रिलेटेड फील्ड में आपके पास डिग्री होना चाहिए। साथ में डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए दोस्तों आपसे ग्रेजुएट मांगा जा रहा है, विथ सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास डेटा एंट्री ऑपरेटर का। और टाइपिंग स्पीड भी आपसे मांगा जा रहा है forty word per minute English and Marathi में थर्टी वर्ड पर मिनट होना चाहिए। और दोस्तों इसमें अठारह हज़ार रुपये फिक्स आपको सैलरी दिया जाएगा। तो तेरह अलग अलग पोस्ट के लिए दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है, जिसमें आपको संविदा बेसिस पे पोस्टिंग दिया जाएगा। एनएचएम के थ्रू ये भर्ती विज्ञापन है। बात कर लेते हैं दोस्तों आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। तो सिलेक्शन दोस्तों आपका इंटरव्यू के बेसिस पे होगा। इसके लिए आपको इसमें इंटरव्यू का डेट बताया गया है, कब आपका इंटरव्यू होगा। तो जो भी कैंडिडेट स्पेशलिस्ट के लिए आवेदन करेंगे और मेडिकल ऑफिसर के लिए, तो उनका जो इंटरव्यू है चौबीस सितंबर को होगा, ये आपको डेट बताया जा रहा। और Pharmacist के लिए जो आवेदन करेंगे, Pharmacist, Lab Technician, साथ में Dialysis Technician और लैब टेक्निकल के लिए उनका इंटरव्यू दोस्तों इसमें 25 सितंबर को होगा। साथ में जो भी कैंडिडेट इसमें क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के लिए आवेदन करेंगे उनका इसमें 26 सितंबर को इंटरव्यू होगा। और दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट STLS और STS के लिए जो कैंडिडेट आवेदन करेंगे उनका इंटरव्यू 26 सितंबर को ही कंडक्ट कराया जाएगा। और इसमें पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट और डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे उनका 27 सितंबर को इंटरव्यू होगा। तो ये आपको डेट बताया गया है कब किस पोस्ट के लिए इंटरव्यू है, आप इसको देख लीजिएगा। आपको दोस्तों डायरेक्टली इंटरव्यू में ही शामिल होना अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, आपको इसी पीडीएफ पे एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। ये दोस्तों आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको अच्छे तरीके से फिल करके साथ में रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट अटैच करके आपको इसके ऑफिशियल एड्रेस पे इंटरव्यू के लिए इंटरव्यू या रिटन टेस्ट होगा आपका वहाँ पे, तो उसके लिए आपको वहाँ पे रिपोर्टिंग करना होगा। और डेट मैं आपको बता चुका हूँ कब आपको इंटरव्यू या रिटन टेस्ट होगा। और सारे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट दोस्तों आपको सेल्फ अटेस्टेड करके ही अटैच करना होगा। और कहाँ पे आपको इंटरव्यू के लिए जाना है वो आपको इसमें बता दिया गया है। ये आपका एड्रेस है, इसको आप रीड कर लीजिएगा। सुबह नौ बजे दोस्तों आपको रिपोर्टिंग करना है। आपको दोस्तों निर्धारित समय पे ही इंटरव्यू के लिए जाना होगा। साथ में ही आपको बता दिया गया है कौन कौन से सब्जेक्ट से कितने नंबर का आपसे इंटरव्यू या रिटन टेस्ट आपका वहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये सारी डिटेल आपको बता दिया गया है, आप रीड कर लीजिएगा। नोटिफिकेशन का पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel पे मिल जाएगा या फिर आप इसके ऑफिशियल Website के माध्यम से भी डाउनलोड कर पाएंगे।
और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब भी कर लें। हमारे दिन ऐसी ही जानकारी शेयर करते रहते हैं। Thank you so much.